गुड मॉर्निंग दोस्त, आज आप सीखेंगे
मेडिकल डिवाइस नेम जैसे temperature, BP machine, pulse meter, weighing machine, sugar machine और Nebulizer मशीन के बारे में। तो ऐसे मेडिकल उपकरण जो हर घर में होना बहुत ज़रूरी है। आप सभी बीमारियों का पता घर बैठे लगा सकते हैं। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से जानते हैं।
फर्स्ट, डिजिटल थर्मामीटर या Temperature, इसका उपयोग Body Temperature मापने के लिए किया जाता है। अब इसको लगाते कहाँ हैं? इसको लगाने की क्रिया बाँह के साइड में लगाया जाता है या जिह्वा के नीचे लगाया जाता है। अब जानते हैं शरीर का Temperature.
91 डिग्री फ़ारेनहाइट से 99 डिग्री फ़ारेनहाइट तक बॉडी का नॉर्मल Temperature माना जाता है। 99 डिग्री फ़ारेनहाइट से 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट तक लो Fever मतलब हल्का बुखार माना जाता है। 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट से 106 डिग्री फ़ारेनहाइट तक हाई Fever मतलब तेज़ बुखार माना जाता है और डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करना चाहिए।
सेकेंड रहा Bp मशीन या Blood pressure मशीन, इसको डिजिटल स्फाइगैमोमैनोमीटर बोलते हैं। अब इसका यूज के बात करें तो एक कफ होता है, एक मशीन होता है। कफ को हैंड में बांध लिया जाता है और एक बटन को पुश किया जाता है और स्क्रीन पर शो होता है हमारा Bp.
जो ऊपर शो होता है उसको सिस्टोलिक Blood pressure बोलते हैं और जो नीचे शो होता है उसको डायस्टोलिक Blood pressure बोलते हैं। और उससे जो नीचे शो हो रहा है वो मेरा पल्स मीटर है। अब जानते हैं इसकी वैल्यू। 120 बटा अस्सी ये Bp नॉर्मल होता है और 130 बटा पचासी एलिवेटेड मतलब हल्का अधिक है। अगर 160 बटा नब्बे तो ये high blood pressure है, अधिक Blood pressure है, कंसल्ट किया जाता है डॉक्टर से। और उससे भी अधिक अगर 180 बट्टा एक सौ बीस है तो high blood pressure है, क्रिटिकल कंडीशन होता है। तीसरा है Nebulizer मशीन। Nebulizer मशीन एक ऐसा डिवाइस है जिसका उपयोग लिक्विड मेडिसिन को छोटे-छोटे पार्टिकल में तोड़कर मेरे फेफड़े तक भेजने का काम करता है, जिससे डिजीज में फास्ट रिलीफ मिलता है। अब जानते हैं इसका पार्ट नेम। एक कंप्रेसर है, ये ट्यूबिंग है, ये माउथ पीस है और ये Nebulizer कप है। अब जानते हैं इसका उपयोग।
अस्थमा यूज के लिए, सोर थ्रोट यूज के लिए, कफ यूज के लिए और स्नीजिंग यूज के लिए और Fever में यूज के लिए। इस तरह दोस्तों हम घर में डिवाइस रखकर किसी भी बीमारी की जानकारी ले सकते हैं और समय से डॉक्टर के पास पहुंच सकते हैं। गुड बाय दोस्त, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा।